एहंकार और अभिमान एक दूसरे के पूरक पंडित मुरारी लाल पारशर श्री मद भागवत कथा में 56 भव्य फूल बंगला एवं महा आरती का हुआ आयोचन जिला कलेक्टर शूती भारदुआज ने महा आरती में लिया भाग श्री मद भागवत कथा ग्यान यगे के पाचवे दिन व्यास पीट पर विराज मान पूजे भागवत अचारे पंडित मुरारी लाल पारशर ने भागवान श्री कृष्ण जी की बाल लिलाओं एवं गोवर्धन पूजा की कथा का व्रत ताउंथ सुनाया इस जोरान कथा में डीक जिला करेक्टर शूती भारदवाज एवं तहसिलदार जुगीता मीना ने कथा में पहुँचकर कथा का श्रवन किया और गिराज माहराज की पूजा अर्शना करते हुए महा आर्थी की इस मौके पर पूजे भागवत अचारे पारशर ने कहा कि व्यक्ति को हमेशा धरम के मार्ग पर चलकर समास सिवा में लोगों को आगे आना चाहिए मानव जब इस संसार में जनम लेता है तो चार व्याधी उत्पन होते हैं रोग, शोक, व्रदापन और मौत मानव इनी चार व्याधियों से धीर कर इस माय रूपी संसार से विदा लेता है सांसारिक बंदन में जितना बंद होगे उतना ही पाप के नस्दीक पहुचोगे इसलिए सांसारिक बंदन से मुक्त होकर परमात्मा की शरण में जाओ तभी जीवन रूपी नईया पार होगी आज के दौर में परिशानी और अविश्वास बढ़ता जा रहा है पारशर ने गुबरदन पूजा की कता का वर्ण करते हुए कहा कि अहिंकार और अभिमान एक दूसरे के पूरक होते हैं कता के दौरान मंदिर परिशर में 56 भोग एवं भवे फूल बंगला की जाकी सजाई गई हमारे प्रमुक पतिष्ठान है रादिका स्वीर्स मा वेश्वदेवी मंदर के समीप छटी करा रादिका स्वीर्स देवल पुल के पास कोसी कला रादिका स्वीर्स मंडी समीती के सामने सौंख रोड मतरा रादिका स्वीट्स तौली प्याव मत्रा और रादिका स्वीट्स श्रीकिशन जन्मे स्थान के पास पोत्रा कुंट मत्रा